एक मित्र ने पूछा है, बाबा अगर दैनिक क्रियाकलाप के दौरान उमंग केंद्र पे ध्यान रखकर ओम हूँ का Sumiran करूँ तो क्या ठीक होगा? ऊर्जा समाधि में जो अभी चल रही है उसमें उमंग का ज्ञान दिया जाता है। पहले उमंग को समझ लो कि जैसे बाहर शरीर के तल पर उमंग का क्या स्वरूप है? ऊर्जा है। तुम ऊर्जायित होते हो। शरीर के तल पर एक ऊर्जा से भरे हुए अपने आप को अनुभव करते हो। ये शरीर के तल पर उमंग है। दूसरा, मन के तल पर उमंग क्या है? उत्साह, जील जिसको कह सकते हैं। मन में एक उत्साह है, ये मन के तल पर है। हृदय के तल पर क्या हुआ? हृदय के तल पर एक उल्लास से भरे हो, उल्लास से भरे हो। और आत्मा के तल पर जब यही उत्साह है तो उसका नाम उमंग है। आनंद से समझो तो बात समझ में आएगी। जैसे शरीर के तल पर जो आनंद है उसको क्या कहते हैं? उसको प्लेजर कहते हैं। प्लेजर शरीर के तल पर है। एक शरीर के तल पर एक खुशहाली का, एक अच्छेपन का अनुभव कर रहे हो, अच्छा लग रहा है, सुखी हो रहे हो, सुख का अनुभव कर रहे हो शरीर के तल पर, तो उसको कहेंगे प्लेजर। अब मन के तल पर क्या कहते हैं? हैप्पीनेस, प्रसन्नता, ये मन के तल पर हुआ। हृदय के तल पर क्या कहेंगे? हृदय के तल पर, दिल के तल पर खुशी है, एक प्रफुल्लता है, प्रफुल्लता है, जॉय है, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं जॉय। और आत्मा के तल पर उसको क्या कहेंगे? आनंद, ब्लिस। इसी तरह से जैसे आनंद के चार ही आयाम हमने बताए, ऐसे उमंग के ये चार आयाम हैं। शरीर के तल पर ऊर्जा, मन के तल पर उत्साह, और फिर हृदय के तल पर उल्लास, और आत्मा के तल पर उमंग। अब ये जो निराकार में जो नूतनता महसूस करते हैं, वैसे भी उमंग कब आती है? जब जंगल में जा रहे हो, बच्चों के साथ, परिवार के साथ जा रहे हो, बड़े उमंग में बच्चे रहते हैं, बड़े उत्साह में रहते हैं। क्यों रहते हैं? कोई नया जानवर दिखेगा, कोई नया पंछी दिखेगा, बाघ दिखेगा, हाथी दिखेगा, मोर दिखेगा, कुछ नया कुछ घटित होने वाला है। बड़े उमंग में रहते हैं कि नदी तट पर जा रहे हो, पिकनिक में जा रहे हो, कुछ नया घटित होने वाला है।
अब वीकेंड्स में कहीं जाओगे, अब हमेशा तो जंगल जा नहीं सकते, आखिर कामकाज भी करना है, नौकरी करनी है, दुकानदारी करनी है। अब हमेशा नया घर का वातावरण हमेशा नया तो नहीं कर सकते, वातावरण को, परिस्थितियों को हमेशा नया नहीं रख सकते। लेकिन एक ऐसी जगह है जो नया करने की ज़रूरत नहीं है, वहाँ नया है, वो सदा सदा से नया है, और वह तुम्हारी आत्मा है, वह तुम्हारा अंतराकाश है, वह तुम्हारा निराकार है, और उसमें अकारण ही उत्साह तुम महसूस करते हो, जिसका नाम उमंग है। आत्मा का उत्साह जो सदा ही नया है, नूतन है, नूतनम नूतनम पदे पदे, ये आत्मा की परिभाषा है। हर कदम पर नया है, कभी बासी नहीं होता, हमेशा फ्रेश है, हमेशा ताज़ा है। एक ताजगी का अनुभव करते हो, सद्य स्नात का अनुभव करते हो, जैसे फवारा झर रहा है, स्फूर्ति है, एक नयापन है, नूतनता है, उसका नाम उमंग है। अब उस उमंग को लेकर के Sumiran करो, जैसे मंत्र ओम हुआ है। अब ओम के साथ उमंग में निराकार का अनुभव करो और हूँ के साथ तादात्म्य बनाओ कि मैं यही उमंग हूँ, मैं दिव्य उमंग हूँ, I am divine thrill. और इस Sumiran में तुम रहो, जैसे चक्रमण Sumiran कर रहे हो, चार कदम तक सांस लो, ओम के साथ उमंग का अनुभव करो और हूँ के साथ छः कदम लो और तादात्म्य बनाओ कि मैं यही उमंग, मैं आत्मा हूँ। और अगर इस Sumiran में जीना शुरू करो तो काहे को निराशा, काहे को हताशा, काहे को डिप्रेशन। जिसने भी उमंग को जान लिया, एक तो बाहर का उमंग है जिसे प्रकृति है, हरियाली है, उगता हुआ सूरज है, बहती हुई नदी है, गिरता हुआ झरना है, उड़ते हुए पंछी हैं, प्रकृति से जुड़ करके उमंग ले सकते हो। लेकिन अब प्रकृति सब जगह उपलब्ध नहीं है। वैसे नीला आकाश, नीला आकाश बड़ा उमंग देता है, लेकिन सब जगह नीला आकाश भी नहीं है आजकल शहरों में। अब सूरज दर्शन, हमारे ऋषि कहते थे प्रातः सूर्य दर्शनम, लेकिन अब तुम लोगों ने मंत्र बदल दिया, प्रातः चाय दर्शनम। अब सूरज दर्शन होता ही नहीं है, बहुत लोग तो बरसों से सूरज देखा ही नहीं, उठते हैं आठ नौ बजे तो उठते ही हैं सो करके, तो सूरज का दर्शन क्या होगा। तो आज जो डिप्रेशन इतना बढ़ता जा रहा है, उसका एक बड़ा कारण है कि प्रकृति से हम कट गए हैं, प्रकृति से कट गए हैं। तो पहली बात, अगर प्रकृति से आप जुड़े हो तो हर समय कुछ न कुछ नया है। आसमान देखो रंग बदल रहा है, सूरज देखो रंग बदल रहा है, नया नया है। पंछियों को देखो, लोग पंछियों को नहीं देखते, लोग आकाश को नहीं देखते, इतने सारे पंछी उड़ रहे हैं, ध्यान ही नहीं जाता है। लेकिन अगर किसी तरह तुम प्रकृति के प्रेम में पड़ जाओ तो निराशा, उदासी, हताशा, डिप्रेशन, इसके लिए तुम्हारे जीवन में कोई जगह नहीं होगा।
लेकिन उससे भी सरल मैं तुम्हें बताता हूँ, पुराने संत थे, बहुत बार गुफाओं में साधना करते थे। अब प्रकृति को तो वो भी नहीं देख पा रहे हैं, वे कैसे उमंग में रहते थे? वो कुछ नहीं, आंख बंद कर लिया और भीतर उस उमंगमय अंतर आकाश का अनुभव करने लगे और फिर वे हमेशा उमंग में जी रहे हैं। तो सरलतम उपाय है उमंग में अंतर आकाश को अनुभव करना और तादात्म्य बना लेना कि मैं यही उमंग हूँ। और जब तादात्म्य उमंग से तुम्हारा तादात्म्य बन जाएगा तो फिर किसी तरह के निराशा की कोई ज़रूरत नहीं है। तो जब भी यहाँ तक कि ऊपर के समाधि कार्यक्रमों में जाते हो तो निश्चित उसके अनुसार Sumiran करना पड़ता है, लेकिन कभी मन उदास हो जाए तो थोड़ी देर के लिए उमंग की साधना कर लो, उमंग का Sumiran कर लो और फिर देखो कैसे उमंग से भर जाते हो। सदा तुम्हारा जीवन उमंग से भर जाएगा।